असलाम अलेकों नाजरीन हम इस वक्त हिक्मत भाई के डेदे पर हैं और माचाला बहुत ही खुबसूरत डांसर घोड़ा बहुत खुबसूरत डांसर घोड़ा है और क्योंकि आपको पता है कि लहोर की मंडियों का जो शेडूल है वो बहुत मतासर हो चुका है करोना वाईरिस की वज़ा से तो हम इदर वो आए हैं इनके पास बहुत ही खुबसूरत और बहुत ही माचाला प्यारे घोड़े हैं क्योंकि घोड़ा जो है हमारे पंजाब की सवावत है और माचाला जो एना ये देखें कितना खुबसूरत और प्यारा घोड़ा है और ये डानसर गोड़ा और माशालला बहुत ही खुबसूरत है जो आना इसे सिखाने की सिखलाने की जरूरत ही नहीं है इतना माशालला खुबसूरत है और इस तरह के जो गोड़े हैं वो हिकमत पाई के पास बहुत ज्यादा गोड़े हैं यहां पर और माशालला जो आना यह माशालों जी बहुत ही फुसूर चीज़ है चेक करें मैं आपके लिए इन दूर से आया हूं कि आपका घुड़े की जो वीडियो आपको दे सकोँ तो यह जो घुड़ा यह पौक सेल भी है यह मैं आपको बता दू यह पौक्शल भी है और इस तरह के माशाला बहुत ही जो है ना वो खूबसूरत गोड़े जो हिकमत के पास इधर मजूद हैं और इनके फार्म पर तो अगर इन हालाद में भी आप लेना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि इनके पास नहीं है आपको मिल सकते हैं तो आप इनके साथ डिरेक्ट जो है और आपता कर सकते हैं मिकमत भाई के पास तो यह माशाला देखें इस तरह के खूबसूरत गोड़े हैं यह मंडियों वाली बात नहीं है क्योंकि हमने देखा हो कि मंडियों में जो गोड़े होते हैं वो और होते हैं यह नहीं कि वो इतनी सिखलाई वाले नहीं होते हैं ले माशालला बहुत ही खुब्सूरत चीजा जी बंदे का जो एना वो एक दफा तो रूख खुश हो जाता है देखके माशालला प्रू अशालला क्या बार बहुत है लिए का वाख सुभान ला सुभान ला देखें घुडा जो आहना वो माशारला नौक मीर्ण आप तदेखा होगा कि यह जो गोडा सुझदा करता वा क्योंकि डांसर तो आपको नदर आया यहां पर गोड़े आते ही होंगे लेकिन यह के माशाला सज़दा करने वाला जो गोड़ा है और इसने सज़दा किया है यह याईञे डांस करते करते गोड़ा नहीं सज़दा भी करता है देख है माशालला शकल सूरत भी बहुत खुबसूरत गोड़े की और आंखे भी माशालला बहुत खुबसूरत गोड़े की है माशालला बहुत ही बहुत ही खुबसूरत बहुत ही खुबसूरत जितनी भी तारीफ की जाए माशालला गोड़े की बहुत काम है और जो है न वह जो दूसरा पहला अंदास था गोड़े का सलाम करने का सजदा करने का और वह सजदा करने की वो जो उन्होंने कर्तव किया है गोड़े ने माशाला बहुत हुशूरत है तो मजीद जो है वो हम दिखाते हैं आपको कुली जगाफे माशाला देखें आप इस तरह का आपको गोड़ा मंडी में नहीं में रहेगा क्या बात माशाला जी बहुत अच्छा और नादरीन इसकी जो हाईट और यह दिखें इसकी जो हाईट और भी मैं आपको बता जेता हूं पहले आप इसके पॉप और रहा है चेक करें माशाला पॉप और बिर बिरकुर साफ हैं पॉप और यह देखा पिछे वाले भी पॉओं वगरा इसके साफ है आगे वाले भी पॉओं वगरा इसके साफ पॉओं है अभी आपको फिर आमे इसके बारे में जी दिखाते हैं और इसकी हाइट वगरा के बारे में हम बताएंगे कि इसकी हाइट वगरा कितनी है बालाबजपन बालाबजब माशाला जो बहुत ही खुशूरत गोड़ा है और वाइट जो है वो चारे जिसके चारुपाउं है वो वाइट है और इसका जो चेहरा है वो भी थोड़ा सा वाइट है तो इसका जो कद है कद भी आप देखें इसके बाद ही नादरीन ये दूसरा माशाला गोड़ा आया ये वाला ये देखें